असलाम वालकुम नार्टिम, मैं आपकी शेफ S&J, आज आपके लिए मज़िदार पसंग की एक और रेसिपी लेगाई हूं और ये है चिकन और पनीर दिक्का मसाला, जी हाँ बिलकुल ये दोनों का कमबाइन है, यनि वैंग और नॉन वेच का कमबनेशन है, नॉर्मली आप जिसमें जो जितनी रेसिपी आपको मिलती है वो या तो पनीर की होती है या चिकन की होती है, लेकिन हम इसको बना रहे हैं दोनों को साथ में, क्योंकि बास लोग चिकन नहीं खाते हैं, बास पनीर नहीं खाते हैं, तो आप एक डिश में दोनों के लिए कर सकते हैं, हाँ उ लोग नौन वेज नहीं खाते उनके लिए यह नहीं है अगर आप पकाना चाहें इसको पनीर में खाली तो पनीर में भी बना सकते हैं और अगर आप चाहें चिकन में तो सिर्फ चिकन में बना सकते हैं तो चलिए हम चलते हैं अपनी कोकिंग के दरफ पहले आपको इंगिडियन्स बताते हैं और फिर उसके बाद कोकिंग स्टार्ट करते हैं जी नाजीम्स हम जो युनीख सी रेसिपी बना रहे हैं वो है पनीर और चिकन तिका मसाला दोनों चीज़े कंबाइन करके बना रहे हैं तो मैंने इसे मसाला लगाके रख दिया था ओवरन नाइट दोनों चीजों को मैं आपको इंगिडियन्स बता जाती हूं सिंपल सा बाकी है और वो है मीट टेंडराइजर आप देख सकते हैं यह आसानी से हर जगा अवेलेबल होता है यह हम आखिर में डालेंगे है अगर हम पहले से डाल देते तो चिकन सिर्फ चिकन में डालना है और वो बिलकुल घुल जाती लेकिन अगर अब हम इसमें डालेंगे तो जो पनीर तिक पनीर है यह भी धाईसोग्राम है यह दोनों चीज़े हमने धाईसोग्राम ली है मैं आपको एक का मसाला बता रही हूं यही मसाला हम इसमें भी डाल रहे हैं यह भी धाईसोग्राम है और यह भी धाईसोग्राम है तो आप इस हिसाब से इसमें भी शामिल कर वन टी स्पून, हल्दी डाली है, हाफ टी स्पून, इसके अलावा धनिया पॉडर डाला है, हाफ टी स्पून, ताली मिर्ज डाली है, हाफ टी स्पून, नमक हाफ टी स्पून, दही फोर टेबल स्पून डाला है, फूट कलर डाला है, हमने वन एट स्पून, और इसके अलाव यानि यह जो मैंने मेजरमेंट मचा है वो इसमें डालें और यही मेजरमेंट इसमें यह हाफ 250 ग्राम 250 ग्राम हिसाब से है इसको मेरिनेट करके ओवरनाइट रखते हैं तो बहुत अच्छी बात है अब मैं आपको इसको पकाने का तरीखा बताऊंगी सबसे पहले हम इसे पै तिक्के का फ्लेवर आएगा वह इसमें बहुत अच्छा लगेगा एक कुक उसका और यह मैंने इस पर वन टी स्पून के करीम वन टी स्पून लेवल बहुत जादा मत डालिएगा मैंने इसमें मीट अंडरा जर्वी शामिल कर दिया मैं मिक्स करके इसको पैन में पकाती हू जिना जिन सबसे पहले हम तिक्के को फ्राइ कर रहे हैं दो तेबिल स्पून के करीब हमें इसमें आयल डाला और इसे अच्छा गरम कर लें पहले हम पनीर को पकाएंगे और फिर हम चिकन को और तेज आच पिर जल्दी क्विक करना है क्योंकि हमें इसे फिर बार्बीक्यू को अफेट की देना है कि सबसे पहले हम इसमें पंजे टालें के तो रचा वारे मुखाले कर दाले के इसमें इसका लेवर आना चाहिए बेशिकी दौनों चीजों को अलयदा अलयदा पकाएं अलयदा पकाने का रीजन यह है कि इसमें चिकन खुड़ा टाइम जादा लेती है और हमारा पनीर है वह बहुत कोईक हो जाता है तो जादा पकाने की दुरूत है हमें सिर्फ मसाले को कुख करना है तो राद भर से मसाला लगा दिया था तो फारे पीसिस है वह अच्छी तर करने के दो तरीके हैं आपको सासा तोल बता देती है एक यह कि आप इसको स्टिक्स पर लगा कर और चुले की आँच पर ही सेख लें जा इसके अलावा आप इसे पैन में रख दें ना ओवन में रख दें और उसको उसको थोड़ी देर के लिए तेस उसके उसके ऊपर जह है को एक कुप का जो है पक्यवा का अफेक्ट आज़ा वह मैं भी आपको दिखा देगा जी ना जी मैंने इस पी से पनीर हटा दिया है और अब मैं जो हूं इसमें चिकन शामिल कर रही हूं सिर्फ मैंने एक टी स्पून जो है वो इसने तेल का शामिल किया है पहले अब मैं आपकी चिकन पखने के बाद दिखाऊंगी तो मैं इसके साथ क्या करेंगी इस चिकन को हम ओवन में थोड़ी देर सलर्ट देने के लिए दखेंगे ना जी चिकन अच्छी तरह पग गई है और इसमें पानी अब मैं इस पॉइंट पे इसको चूले को बंद कर रही हो और इसको थोड़ा साथ जब इसमें से भाप निकल जाएगी तो फिर मैं इसको इस तरह की स्टिक्स में चड़ाऊंगी और मैं नहीं यह देखिया पनीर को भी इसी तरह इस पे चड़ा लिया है और फिर उसके और मैं इसको ओवन में रखोंगी और इसे कलर दूँगी औ तो अगर इसे थोड़ा सा मीटर्णार्स टौल में रसके रिखोंगी और सप्धिया उसको अर्द इसलिए का एक जह का मीटर्णार्स जीकलक Avasa आपके पास लोही की बड़ी स्टिक्स हैं तो आप उस पे चढ़ा कर और डारेक्ट चूले पे इस तरह सेख कर उसके कॉर्णर जैसे बार्बी की होता है इस तरह कर सकते हैं लेकिन मैं इसको कुईक उसमें जल्दी करने के लिए ओवन में रखोंगी और उसमें जहें भी जल् है यह देखिए नाजरीन मैंने इनको इस तरह बार्बी क्योंकि जो इस्टिक्स मिलती है उन्पे चढ़ा दिया मैं इसे ओवन में रखोंगी ओवन में थोड़ा सा यह जो इस्टिक्स होती है वो थोड़ी सी बर्ण हो जाती है लेकिन उससे परेशान होने की जरुवत नही और पांच मिन्द दूसरी साइट रे हम इसको पकाएंगे यह जो मसाला बचा हुआ है चिकन का हम इसको ड्राइ कर लेंगे जी नाजरीन अब हम मसाले की तरफ आ गए है टेमाटर हम ले रहे हैं मीडियम साइज से मराद मेरी बड़े बड़े नहीं है बलकि छोटे से खाटर लिये है छे ही प्याजली, 3 T घी पून हमने लेसनद रख लिया है हम मखन इस्तेमाल करेंगे 50 ग्राम के करीब यह तकरीबन यह तीन टेबल इस्पून के करीब होगा और हम इसमें तीन टेबल इस्पून ही वाइल भी डालेंगे खुसूरी मेथी है दो टी-स्पून गरम मसाला पॉडर है वन टी स्पून धनिया पॉडर है वन टी स्पून नमक हम वन टी स्पून अभी इस्तेमाल करेंगे और फिर चक्कर स्पूर डालेंगे वन टी स्पून धनिया जीरा पॉडर है और हाफ टी स्पून हल्दी इसके अलावा ये food color है ये हम 1-8 teaspoon डालेंगे बड़ी लाइची दो अदद cinnamon sticks की इस तरह की देख सकते हैं आप जादा बहुत जादा नहीं ही डालने ये ये इस तरह की ये छोटी छोटी सी sticks हैं छे लौगे हैं और ये छे ही छोटी लाइची हैं अब हम इसको पकाने की तरफ जाते हैं हमारी chicken तयार हो चुकी है और पनीर भी हमने oven में grill कर लिया है वो में अबे आपको जिस वद मैं उसको इसमें डालने रवी तो आपको दिखाते हैं ये लिजए नाजीम हमने इसमें 50 ग्राम मक्षन और थ्री टेबिल स्पून हमने ओइल लिया है हमेशा मैं आपको बताती हूँ कि ओइल साथ में डाले और ना मक्षन जल जाता है तो ये मक्षन और तेल दोनों चीज़े हैं हम इने पहले तोड़ा करम करेंगे याज को हमने ट्रांस्पेरिंट करना है जिए नाजीम आप देख सकते हैं ट्रांस्पेरिंट हो ही है तोड़ा सा तोड़ा तोड़ा सा जग्या मसाला भी पतने लगे तो ये चमाटर शामित करना है अब हम कोट के मात्वों को नरम होने तक पकाएंगे, अगर आज़ता है तो पुपको रगा कर भी पुरीजेट पकाएंगे देश सकते हैं कि आज भी नरम हो गई है और चमातर भी नरम हो गए अब हम इसमें ये लखनदरत मसाले सामिल करेंगे ये हम आदा किलो गे उसके सामिसाले डाल जाएंगे आदा किलो 500 ग्राम पिकन और 500 ग्राम ही हमारा पनी है हम मुझे माले डाल दिए अब इसके खोड़ा साथ पकाएंगे अब हम इसका चूला बंजब देंगे ठंडा करके पीस देंगे ये हमने जो मसाला बनाया था वो देखें ये पीस लिया है और अब मैं इसको एक स्टेनर की मतबस से इसको छानूंगी प्यास टेमाटर के मसाले को और काफी पतला था इसलिए मैंने इसको अची तरह पका लिया है आप देख सकते हैं और अब मैं इसमें थोड़ा जब काड़ा हो गया तो आप मैं इसमें मैंने आपको बताया था कि फूट कलर जाएगा फूट कलर से इसमें वाजब कासर कलर आ जाएगा ये फुसूरी में थी लोग सब जो कुकिंग करते हैं वह बहुत अच्छी का जानते हैं कि इसको थोड़ा सा खास में लेके पतल के डालें आपको जितनी गाड़ी या पतली क्रेवी रखनी है आप मेरे साथ से इसको पतला रख सकते हैं एक चीज और जो हम इसमें डालेंगे वह है क्रीम और यह प्रताया था कि हाफ कप क्रीम जाएगी स्कूंदर मैं इसको तेज आच पर गरम कर रहे हैं इसको अच्छी तरह क्रीम को हम रिजॉल्फ कर देंगे मैं इसकी क्रेवी थोड़ी सी पतली इसना करते हैं अब मैं आपको तकाती है यह चिकन यह देखिए आप देख सकते हैं चिकन को हमने ग्रिल कर लिया था और नीचे यह पनीर है अब हम इसको इसमें इसी तरह डाल रहे हैं आप चाहिए तो इस टिक से निकालके भी डाल सकते हैं लेकिन मुझे थोड़ा सा अच्छा लुक लगता है इसका तो ये इसमें ऐसे ही लगता है जासे हम तिक का खा रहे हैं पाँ से दस मेर और हम इसको इसमें ठाएंगे क्योंकि ओवन में पकने के जासे ये थोड़ी ड्राइ सी हो गई है जिकन और पनिया दोनो ही इसलिए मैं इसको इसमें आप अब ये देख सकते हैं मैंने काफी पतले में ही इसको डाल दिया है और अब ये थोड़ी देर में इसको इसका जूस है वो इतनम सक कर लेगी तो ये दिलकुर पर्फेक्ट होगा है अब इसे हम तफिजन पाँच मिनट ते राच के पताएं मैंने इसको ओवन में किया ओवन में हमेशा चिकन या जो भी चीज आप करते है थोड़ी ट्राइ होती है तो इसलिए मैंने इसको गिरे वी में डाल दिया पहले से और एक चीज जो मैंने आपको बताई कि मैं स्टिक के साथ डाली हूँ आप चाहें तो इसको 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 स्ट तिक्के बाइर डालते हैं लेकि मुझे क्योंकि वो एक तिक्के का फ्लेवर अच्छा लगता है तो इसलिए मैंने इस तरह रखा लीजिया नाजरीन मज़िदार चिकन और पनीर तिक्का मसाला तयार है मैंने इसको प्याले में निकालते वे स्टिक से निकाल दिया है अमीद है कि आपको ये रेसिपी पसंद आएगी रेसिपी पसंद आए तो लाइक का बटन दबाएए शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ कॉमेंट्स कीजिए बताईए आपको क्या चीज़ में अगर कोई चीज़ समझ में ना आई हो तो मुझे जरूर बताईए इसके अलावा अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें क्योंकि मेरे चैनल पे बहुत एजी रेसिपी होती है इंशालला फिर मिलेंगे नेक्स वीडियो के साथ अल्ला हाफिज क्योंकि